Hello guys, welcome to Bangloo Engineers. इस वीडियो में हम बात करेंगे MP SUB ENGINEER के रिगार्डिंग। MP SUB ENGINEER की एग्ज़ाम हुई थी नवंबर 2022 में, फैब 10 फैब को रिज़ल्ट आया था इसी साल। और uh, जो अभी जो है, अभी लेटेस्ट अपडेट ये है कि सारे जो सेलेक्टेड स्टूडेंट हैं उनकी लिस्ट जो है कंसर्न डिपार्टमेंट को भेज दी गई है। मोस्ट ऑफ द डिपार्टमेंट्स को भेज दी गई है। कुछ इक्का दुक्का ऐसे डिपार्टमेंट होंगे जैसे नगर निगम वगैरह, और इनकी मुझे जानकारी नहीं है, पर बाकी जो भी कोर डिपार्टमेंट्स हैं उनमें लिस्ट पहुंच चुकी है जो भी सिलेक्टेड स्टूडेंट्स थे। और जल्द ही वेबसाइट्स पे नोटिस आने लगेंगे कि आपको फिर डीवी के लिए टाइम दिया जाएगा, तो वो पूरी प्रोसेस को हम किसी और वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में हम सिर्फ बात करेंगे कि MP SUB ENGINEER पे अभी कितने केसेस लगे हुए हैं, उनका लेटेस्ट अपडेट क्या है और उनमें इन फ्यूचर पॉसिबिलिटी क्या है। इस वीडियो में केसेस की सारी डिटेल इन डेप्थ एनालिसिस नहीं करेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी किसी और वीडियो में एक मैं कर चुका हूँ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आपको पूरा केसेस में एग्जैक्टली बेसिक से चीज़ें क्या है वो समझना है तो आप वो वीडियो को देख सकते हैं। अभी इसमें देखते हैं, सबसे पहले देखिए जबलपुर बेंच की बात करते हैं। जबलपुर प्रिंसिपल बेंच में जो है सबसे पहला केस हम देखते हैं W P five nine zero one दो हज़ार उन्नीस। ठीक है, ये O B C twenty seven percent के रिगार्डिंग केस था। इसका जैसे मैंने बताया एनालिसिस लास्ट पूरे वीडियो में कर चुका हूँ। तो इसमें अभी लेटेस्ट अपडेट क्या है तो देखिए इसमें नेक्स्ट टेंटेटिव डेट दी हुई है अट्ठाईस तीन दो हज़ार तेईस, मतलब अट्ठाईस मार्च को इसकी नेक्स्ट टेंटेटिव डेट। तो क्या ये अट्ठाईस मार्च को केस की हियरिंग होगी? कह नहीं सकते क्योंकि टेंटेटिव डेट है, अभी लिस्ट नहीं हुआ है। देखिए लिस्ट होने के लिए इसमें हम देखते हैं कि अट्ठाईस तीस को, अट्ठाईस तीन दो हज़ार तेईस को ये केस अभी लिस्ट नहीं हुआ है। तो इस केस में जो है लेटेस्ट अपडेट की बात करें तो देखिए लेटेस्ट अपडेट कुछ नहीं, इस केस का यही है कि 28 मार्च को अगर सुनवाई हुई तो, अभी तो नहीं होगी। और जैसे पहले लास्ट वीडियो में भी मैंने कहा था कि क्योंकि इलेक्शंस आने वाले हैं, इलेक्शन से पहले बहुत बड़ा कोई ऐसा बिग वर्डिक्ट जो है हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। कोई भी इक्का दुक्का ही इसमें चीज़ें चलती रहेंगी इलेक्शन तक। इलेक्शन से पहले कोई भी बहुत बड़ा जो है वर्डिक्ट इस केस में नहीं आने वाला है। तो इस केस के कारण स्टे होगा या फिर कुछ एकदम से कुछ नई चीज़ आ जाएगी, ज्वाइनिंग पे स्टे लग जाएगा या फिर रिज़ल्ट रिवाइज हो जाएगा, ऐसा मुझे नहीं लगता कि इसमें होने वाली है अभी चीज़ें, क्योंकि इसी में जो है वो पटवारी वाला केस भी जो है इसी में कनेक्टेड है, व्यापम के केसेस भी इसमें कनेक्टेड है। तो इसका जो है वो धीरे धीरे प्रोसीडिंग्स अभी चलती रहेगी टिल इलेक्शंस। इलेक्शन से पहले बहुत बड़ा कोई मेजर वर्डिक्ट इस केस में आने की उम्मीद बहुत कम है। सो W P five nine zero one के बाद जबलपुर हाई कोर्ट में जो अगला केस है वो है देखिए W P one eight one zero seven दो हज़ार बाईस। ये केस जो है वो संविदा कर्मियों ने लगा हुआ था, ट्वेंटी परसेंट रिजर्वेशन। इसका भी इन डेप्थ एनालिसिस वीडियो में बता चुका हूँ। इसकी टेंटेटिव डेट जो है वो एक मार्च दो हज़ार तेईस कही गई है। तो एक मार्च तो हो चुकी है <clears throat> अभी तो आगे आ गए हम एक मार्च से। तो क्या एक मार्च को हियरिंग हुई थी? तो नहीं हुई थी। देखिए अपडेट ऑन लिखा हुआ है D B not listed updated, ठीक है। तो एक मार्च को इसकी हियरिंग नहीं हुई थी, तो लिस्टेड नेक्स्ट टेंटेटिव डेट दी है क्या, नहीं दी है। देखिए एक मार्च में भी टेंटेटिव डेट नहीं दी हुई है इसमें। इसमें जो है लास्ट जब हियरिंग हुई थी दो फरवरी को हुई थी, उससे पहले तीन जनवरी को कुछ पार्शियल स्टे हटा दिए गए थे रिजल्ट से, फिर दो फरवरी को हुए तो सारे रिजल्ट से स्टे हटा दिए गए हैं। और ये भी जो जल्दी जल्दी हियरिंग हुई थी वो कहीं ना कहीं पीईबी की तरफ से कोशिशें की जा रही थी, इसलिए बहुत जल्दी हियरिंग्स हो रही थी। और संविदा कर्मी या उनकी तरफ से ऐसे बहुत ज़्यादा कोई एफर्ट्स नहीं डाल रहे हैं कि जल्दी जल्दी हियरिंग्स होके केस जल्दी उसका वर्डिक्ट दिया जाए। सारी कोशिशें जो है वो पीईबी की तरफ से की जा रही थी कि जल्द से जल्द रिजल्ट पे से स्टे हटे और वो रिजल्ट डिक्लेयर कर सकें। अब उन्होंने रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है, तो अब पीईबी का कोई इशू नहीं है इस केस में। अब संविदा versus MP government and all the concern department रह गए हैं, तो अब डिपार्टमेंट की तरफ से भी कोई ऐसा बहुत speed and hard and fast चीज़ें नहीं हो रही है, और ना ही संविदा कर्मियों की तरफ से हार्ड एंड फास्ट हो रही है। तो इसकी नेक्स्ट हियरिंग की टेंटेटिव डेट तो देखिए अभी है ही नहीं, तो हो सक ये भी हो सकता है कि आपकी डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या ज्वाइनिंग का सब लेटर वगैरह भी आ जाए तब तक की भी इसकी नेक्स्ट हियरिंग ना हो, क्योंकि अभी देखिए जैसे आज छः मार्च हो चुकी है, तो अभी भी इसमें कोई भी नेक्स्ट टेंटेटिव डेट नहीं दिखा रहा है। तो डीवी तक भी मुझे नहीं लगता कि इसकी हियरिंग हो जाए। जैसे डीवी के नोटिस आने स्टार्ट हो जाएंगे, उसके बाद डीवी की डेट आ जाएगी, तब तक भी अगर इसकी कोई टेंटेटिव डेट आ जाए तो देख सकते हैं। बाकी बहुत इसमें भी हार्ड एंड फास्ट चीज़ें नहीं चल रही है। और इसमें मैंने बताया था कि ऐसी उम्मीद बहुत कम है कि जो है अगेंस्ट में रिज़ल्ट आए, अगेंस्ट में वर्डिक्ट आए, तो जैसी चीज़ें चल रही है मेरे ख्याल से वही चलेगी। हाँ, बस ये हो सकता है कि कुछ प्रोटेक्शन दे दिया जाएगा संविदा कर्मियों को, जैसे कि पिछले लास्ट हियरिंग में भी बोला गया था कि आप अभी जो कॉन्ट्रैक्चुअल सब इंजीनियर एम्प्लॉयज़ है उनको निकाल नहीं सकता है। तो बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं आएंगे इसका भी फ्यूचर स्कोप की बात करें तो। बस ये हो सकता है कि उनको कुछ प्रोटेक्शन दिया जाए कि जब तक परमानेंट नहीं करते तब तक निकालना नहीं है, ऐसा कुछ भी। तो इस पे भी ज्वाइनिंग वगैरह पे इसके कारण भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। नेक्स्ट जो कोर्ट है, नेक्स्ट जो केस है वो है इंदौर बेंच में जो लगा हुआ है W P one eight two seven seven दो हज़ार बाईस। तो ये सेम केस था जैसे कि one eight one zero seven Jabalpur principal bench में लगा हुआ है, तो one eight two seven seven जो है वो इंदौर बेंच में लगा हुआ है। सिमिलर सारी चीज़ें हैं, संविदा कर्मी है, बस ये था कि इसमें अलग पिटिशनर्स थे, उसमें अलग पिटिशनर्स थे। तो इसमें भी जो है सात फरवरी को इसकी हियरिंग हुई थी, जिसमें कि आई ए डिस्पोज कर दिया गया था, जिसमें कि रिज़ल्ट पे स्टे लगा हुआ था, उस स्टे को जो है वो वेकेट कर दिया गया था। तो इसकी नेक्स्ट टेंटेटिव डेट जो है देखिए अभी तो तेरह फरवरी बता रहा है, सात फरवरी के बाद से ये अपडेट ही नहीं हुआ है। तेरह फरवरी टेंटेटिव डेट बता रहा था, बट तेरह फरवरी को ये लिस्ट हुआ है क्या, तो तेरह फरवरी को भी लिस्ट नहीं हुआ था। देखिए सात फरवरी को देख सकते हैं आई ए डिस्पोज्ड ऑफ।
तेरह फरवरी को भी ये लिस्ट नहीं हुआ और इसकी नेक्स्ट कोई टेंटेटिव डेट भी नहीं दे रखी है। देखिए तो इसमें भी वही चीज़ है जो चीज़ वो one eight one zero seven में थी कि बहुत अभी ऐसी स्पीडली चीज़ें नहीं चलेंगी। पी भी कोशिशें कर रहा था क्योंकि उनको रिजल्ट पे स्टे हटाना, तो इसलिए जल्दी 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 हियरिंग हो रही थी उसकी। बाकी अब क्योंकि मतलब पहली बात तो ये है कि जैसे पी भी बहुत जल्दी जल्दी डेट्स भी ले रहा था, तो जो इनके W P one eight two seven seven के जो पिटिशनर्स के एडवोकेट थे वो तो आने को ही तैयार नहीं थे, तो उसी टाइम नहीं आ रहे थे। तो अभी भी उनकी तरफ से कोई ऐसे बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं हो रही है। तो मुझे इसमें भी सेम लग रहा है कि इसमें भी जो है आपका डीवी का नोटिस वगैरह भी आ जाएगा, तब तक भी शायद इसकी टेंटेटिव डेट ही ना मिले, ये केस लिस्ट ही ना हो, क्योंकि देखिए सात तेरह फरवरी के बाद से ये अपडेट नहीं हुआ है। तो ये अभी बहुत एकदम से ठंडे बस्ते में चले गए हैं दोनों संविदा वाले केस भी। और फाइव नाइन ज़ीरो वन का तो मैंने जैसे बता ही दिया कि इलेक्शन से पहले बहुत बड़ा कोई मेजर वर्डिक्ट उस केस में नहीं आने वाला है। इंदौर बेंच में जो अगला केस है वो है W P seven eight seven seven दो हज़ार इक्कीस। ये केस जो था ये डिप्लोमा जो स्टूडेंट्स थे, diploma polytechnic student welfare association है, उन्होंने लगाया हुआ था कि डिप्लोमा वालों को कुछ फिक्स जो है कोटा या फिर कुछ सीट दे दिया जाए या बीटेक वालों को अलाउ नहीं किया जाए, इस तरीके से जो भी था। तो इसकी देखिए, इसकी भी सात फरवरी को लास्ट लिस्टेड ऑन सात फरवरी को इसकी भी सुनवाई हुई थी, जिसमें कि कोई एक डिपार्टमेंट था जिन्होंने अपना रिप्लाई फाइल नहीं करा था, क्योंकि इन्होंने जो है रिस्पोंडेंट में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स को लगाया हुआ है, कम से कम अठारह बीस रिस्पोंडेंट कुछ हैं, तो सारे डिपार्टमेंट को रिप्लाई फाइल करना होता है। तो कोई एक डिपार्टमेंट था उन्होंने रिप्लाई फाइल नहीं किया था, तो उन्होंने तीन वीक का टाइम मांग लिया था कि हमें रिप्लाई फाइल करने के लिए तीन हफ्ते का समय चाहिए। तो उसके लिए इसकी नेक्स्ट हियरिंग डेट जो थी वो एक मार्च 2023 थी, पर एक मार्च 2023 को भी इसकी जो है सुनवाई नहीं हुई क्योंकि ये लिस्ट ही नहीं हुआ था। तो लिस्टिंग का देख लेते हैं, एक मार्च 2023 को ये केस लिस्ट नहीं हुआ था। तो इसके बाद नेक्स्ट टेंटेटिव डेट अभी भी एक मार्च ही है, अभी भी कुछ अपडेट नहीं है। तो इस केस में भी जो है वो बहुत ज़्यादा संभावना नहीं दिख रही है मुझे कि डिप्लोमा वालों के पक्ष में ये केस जाएगा, क्योंकि देखिए बहुत सालों से ये सब इंजीनियर की रिक्रूटमेंट जैसे पहले भी यहाँ होती आ रही है, पिछले कुछ साल में बहुत पीछे भी नहीं गया, तो पिछले तीन चार सालों में ही देख लीजिए तो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स आते हैं, इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स आएंगे। और कोटा वोटा फिक्स करने का मुझे नहीं लगता, क्योंकि मिनिमम क्वालिफिकेशन कहा गया है। तो मैंने लास्ट वीडियो में भी कहा था कि बहुत कम चांसेस है कि ये केस जो है वो डिप्लोमा वालों के पक्ष में जाएगा। तो इससे भी डीवी या ज्वाइनिंग पर अभी फ़िलहाल तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है इसकी, इससे भी। तो चारों केसेस को हमने देख लिया है, W P five nine zero one, W P one eight one zero seven, W P one eight two seven seven और W P seven eight seven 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 seven. तो इन चारों केसेस से अभी फ़िलहाल ज्वाइनिंग या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ऐसा इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
और रही बात आने वाले की, तो देखिए बहुत सारे लोग अभी बीच में एकदम से एक्टिव हो गए थे कि केस लगाएंगे, केस लगाएंगे वगैरह वगैरह। तो यह कुछ लोग इंदौर खंडपीठ में भी जो है केस लगाने वाले थे, तो जहाँ तक मुझे आइडिया है उसका वो केस अभी तक नहीं लगा हुआ है, रजिस्टर्ड वगैरह नहीं हुआ है वो केस अभी तक। दूसरी चीज़, संविदा वालों का जो प्रॉब्लम्स हो गई थी कि फ्रेशर्स ने जो है वो संविदा ट्वेंटी पे क्लिक कर लिया था, तो ये सारी चीज़ों के लिए भी जो है पीईबी को ज्ञापन दिया गया था, तो वो आपने यूट्यूब में वीडियो देख लिए होंगे। पीईबी को ज्ञापन दिया गया था, उस ज्ञापन में कुछ काफ़ी अच्छे वैलिड पॉइंट्स भी थे, बट कुछ चीज़ें ऐसी थी कि पीईबी जो है पहले ही आप देख लीजिए, पीईबी बहुत बड़ा नोटिफिकेशन बनाता है, कम से कम साठ सत्तर पेज का उसका नोटिफिकेशन होता है, तो उसमें हर चीज़ के लिए वो पहले से सेफ खेल के रखते हैं कि हाँ ये चीज़ हुई तो हम जिम्मेदार नहीं हैं या फिर हम इस तरीके से नहीं जाएंगे। तो उन्होंने पहले भी मतलब नोटिफिकेशन में काफ़ी सारी चीज़ें लिख रखी हैं कि बाद में कोई किसी को इंटरटेन नहीं किया जाएगा, कोई चेंजेस नहीं करे जाएंगे, तो आप बिल्कुल आ, सही से फॉर्म भरें। हाँ, पर दो चीज़ें मुझे लगता है कि इसमें चेंज हो सकती थी, कुछ चीज़ें प्रॉब्लमेटिक हुई है, जैसे कि जैसे कि मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल की बात करें तो जो कंबाइंड लिस्ट बनी है उसमें से अगर आप पोस्ट प्रेफरेंस ले रहे हो तो जिस भी बंदे का ऑब्वियस सी बात है कि कोई एक इलेक्ट्रिकल का बंदा है वो इलेक्ट्रिकल में मेरिट में ऊपर ही आएगा as compare to combined merit, क्योंकि कंबाइंड मेरिट में तो वो बच्चे भी आएंगे जो मैकेनिकल के रहेंगे। तो दोनों के हिसाब से अगर उसने पोस्ट प्रेफरेंस डाला हुआ है तो उसको जो उसके पोस्ट प्रेफरेंस में टॉप डिपार्टमेंट है वो उसको चाहे अपने कोर्स से मिल रहा हो या कंबाइन वाले से मिल रहा हो, वो अलॉट होना चाहिए था। दो दो जगह अलॉटमेंट नहीं होनी चाहिए थी, एक पहला थोड़ा सा प्रॉब्लम हुई है। दूसरी चीज़ ये हुई है कि सिविल की अगर हम बात करें तो सिविल में जो है दो डिपार्टमेंट तो किसी को नहीं मिला है, पर ये चीज़ हुई है कि कोई बंदा अगर जिसने सब इंजीनियर, ड्राफ्ट्समैन, समयपाल तीनों का एग्ज़ाम दिया था और तीनों में क्वालिफाई कर रहा है तो उसको तीनों जगह डिपार्टमेंट मिला है। तो कहीं ना कहीं वो तीन जगह तो ज्वाइन करेगा नहीं, अगर क्योंकि आपने प्रेफरेंस जो है वो तीनों का कंबाइन भरा, अगर आप तीनों का अलग अलग प्रेफरेंस भी भरवाते तो समझ में आती थी चीज़ें, बट क्योंकि आप प्रेफरेंस तीनों का कंबाइन भरवा रहे हैं तो अगर उसने सब इंजीनियर की पोस्ट को ड्राफ्ट्समैन की पोस्ट के ऊपर रखा हुआ है तो ऑब्वियस सी बात है कि उसको सब इंजीनियर चाहिए, ड्राफ्ट्समैन नहीं चाहिए कंपैरेटिवली। तो अगर उसको तीनों में उसका कट ऑफ क्लियर हुआ है, क्वालिफाई हुआ है, तो उसको सब इंजीनियर अलॉट करके बाकी दो सीटें जो है वो खाली कर देना चाहिए, उसको नहीं देना चाहिए। जैसे कुछ बच्चों को सब इंजीनियर भी मिली है और ड्राफ्ट्समैन भी मिली है, तो अगर उन्होंने सब इंजीनियर को ड्राफ्ट्समैन से ऊपर रखा हुआ था अपने पोस्ट प्रेफरेंस में तो आपको उन्हें सब इंजीनियर अलॉट करके ड्राफ्ट्समैन की सीट जो है वो नेक्स्ट बच्चे को दे देनी चाहिए थी। ये दो चीज़ें मुझे लगता है कि चेंज हो सकती थी, कुछ प्रॉब्लम्स हैं इन चीज़ों में, बट अभी ऐसा है कि रिज़ल्ट आने के बाद में बहुत ही एक जब तक कोई एक सॉलिड वो चीज़ नहीं आएगी तब तक इतनी आसानी से चीज़ें तो नहीं चेंज होने वाली। और वैसे भी इलेक्शन ईयर है, गवर्नमेंट भी सेफ़ खेलना चाह रही है, किसी को नाराज़ करने के मूड में नहीं है। और पीईबी भी क्योंकि अभी बहुत स्पीड से काम कर रहा है, और बहुत सारी चीज़ें आप देखिए अभी पटवारी का जो है कल एडमिट कार्ड आया है तो पंद्रह मार्च से कम से कम बीस अप्रैल के बाद भी कुछ लोगों के पेपर है, तेईस भी सुना मैंने कुछ, तो मतलब काफ़ी पेपर तो काफ़ी चल रहा है। तो पूरा ए पी भी बहुत व्यस्त है अभी एक डेढ़ महीने, तो ये सब चीज़ें इतना ईजीली चेंज तो नहीं होगी, बट लेट्स सी। और रही बात डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की, तो देखिए मोस्ट ऑफ द डिपार्टमेंट में लिस्ट पहुंच चुकी है, जैसे मैंने पहले भी बताया। अब ये होगा कि नोटिस कब तक आएगा, तो अब नोटिस वेरी करता है डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट। तो कुछ डिपार्टमेंट में हो सकता है कि दस बारह तारीख से पहले पहले में आ जाए, कुछ डिपार्टमेंट में हो सकता है कि बाद में थोड़ी देर बाद में भी आए, बट मोस्ट प्रोबेबली दस बारह मार्च से आसपास या उससे पहले या एक दो दिन आगे पीछे जो है वो नोटिस आ सकते हैं। तो बस यही है कि जिनका भी सिलेक्शन हुआ है वो अभी ये सब केसेस वगैरह की टेंशन ना लेते हुए अपनी जो है वो डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करें। और एक और बात, जो कांस्टेबल वाला केस था जो इंदौर खंडपीठ में, जिसमें ये कहा गया था कि ट्वेंटी सेवन परसेंट नहीं दे सकते हैं, फोर्टीन परसेंट पे रिज़ल्ट देना पड़ेगा, तो उस पर अभी चीज़ें वो एक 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 ही सुनवाई का डिसीज़न है अभी। अभी दस अप्रैल को उसकी नेक्स्ट हियरिंग होने वाली है, तो दस अप्रैल को चीज़ें काफ़ी क्लियर हो जाएगी कि क्या होने वाला है आगे, गवर्नमेंट का क्या स्टैंड है उस केस में, पीबी का क्या स्टैंड है। क्योंकि देखिए ज्वाइनिंग हो चुकी है, ट्रेनिंग पे जा चुके हैं बच्चे, तो अब एकदम से ट्रेनिंग में जाने के बाद बाहर लाना उनको ये बहुत बड़ा स्टेप हो जाता है। और ऐसे भी नहीं है कि पचास सौ बच्चे हैं, काफ़ी क्वांटिटी में है, तो एकदम से रिज़ल्ट रिवाइज होना और लोगों सेलेक्टेड स्टूडेंट को बाहर निकालना ये बहुत बड़ा स्टेप हो जाएगा। और बिफोर इलेक्शन मुझे लगता नहीं है कि सरकार चाहेगी कि ये सब चीज़ें हो। तो लेट्स सी क्या होता है, तब तक के लिए thank you and please do like share and subscribe.